अच्छा बात करेंगे 18 और 19 प्रवरी के मौसम का अपडेट बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदलरा बदलते मौसम के बीच में कभी बारिश तो कभी धूप के बीच सर्दी का सितम भी कम होने लगा है मौसम विभाग के तरफ से जारी पूर मानुमान की माने तो मौसम अभी सुस्क बना रहेगा हलांकि पिछले कुछ दिनों से रात के तापमान में नियूंतम तापमान में गिरावट देखी गई है जिससे लोगों की सुबह और रात में हलकी ठंड का एसास हो रहा है मौसम विभाग के तरफ से यह भी कहा गया है कि परदेश के कुछ हिसों में चीट पुट वारिस हो सकती है मौसम विभाग के तरफ से जारी अपडेट के अमसार मौसम सुस्क बने रहने की बात कही गई है विभाग के तरब से जारी अपडेट के अंसार यह भी कहा गया है कि प्रदेश भर में पस्चमी और उत्तर पस्चमी हवा का प्रभाब जारी है जिसके कारण प्रदेश में लोगों को अभी भी ठंड का एसास हो रहा है विभाग ने अभी कहा है कि प्रदेश के एक से दो अस्थानों को छोड़ दें तो अधिकतर हिस्सों में नियुंतमर और धिकतम तापमान में दो से तीन डिगरी तापमान में अंतर देखने को मिल रहा है हाला कि दीन में चुभन वाली गर्मी पड़ रही है जिसे दोप में निकलने वाले लोगों को थोड़ी परिसानी का सामना करना पड़ रहा है मौसामी भाग ने बारिस को लेकर जारी अलर्ट में कहा है कि परदेश के दस्चिन पूर्व के हिस्सों में छीटपुट बारिस हो सकती है तो आईए अब जान लेते हैं 18 और 19 फरवरी के तापमान का पूरवानुमान उतर पस्चिन पिहार के तहट आने वाले जिलों में पस्चिन चमपारन, सिवान, सारन, पूरवी, चमपारन, गौपालगेज में 18 फरवरी का अधिक्तम तापमान 22-24 डिगरी रहने की बात कही गई है तो वहीं नियुंतम ताप्वान जो है 10-12 डिग्री रहने की बात कही गई है। वहीं नियुंतम ताप्वान को देख लें तो 26-28 डिग्री रहने की बात कही गई है। वहीं नियुंतम ताप्वान जो है 14-16 डिग्री रहने की बात कही गई है। दचिनमत बिहार के तहत आने वाले जीलों में पटना, गया, नारंदा, सिखपूरा, नवादा, बेगु सराय, लखी सराय, जहानाबाद का 18 फरवरी का अधिक्तम ताप्वान जो है 24-26 डिग्री रहने की बात कही गई है। जबकि इनहीं जीलों का नियुनतम ताप्वान जो है 10-12 डिग्री रहने की बात कही गई है। दच्छिनपूर बिहार के तहट आने वाले जीलों में भागलपूर, बांका, जमुई, मुंगेर, खगडिया का 18 फरवरी का अधिक्तम ताप्वान जो है 24-26 डिग्री रहने की बात कही गई है। जबकि नियुनतम ताप्वान जो है 12-14 डिग्री रहने की बात कही गई है। 14-16 डिग्री पहुँच गया है, यानि की नियुनतम ताप्वान में भी बढ़ोतरी देखी गई है। ऐसे में दीन में जो गर्मी का एसास हो रहा है। ये थे बिहार में मौसम से जुड़ हुए जानकारी बिहार और बिहार से जुड़ हुए और वेसे इंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियुच के साथ। मुझे दिजिए इजाज़ धन्यवाद।